नमस्कार, दूरदर्शन के खास मुलाकात कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रेम पंचोली। आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं एक खास मेहमान जो लंबे समय से हिमालय की धरोहर के संरक्षण और संग्रहण के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने अवध और लखनऊ जैसी जगह छोड़ करके हिमालय के एक कोने पे बैठ करके हिमालयन सोहम हिमालयन museum सेंटर की स्थापना की है। मैं उनका आपसे इंट्रोडक्शन करा देता हूं, समीर शुक्ला जी। समीर शुक्ला जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार जी, नमस्कार जी।
आप अवध और लखनऊ में रहते हुए भी आपने अपनी जन्मभूमि को छोड़ करके और आप मसूरी की तरफ चले, हिमालय के एक कोने पे चले। और ऐसा भी बताया जाता है कि आप इंटेलिजेंस, कस्टम इंटेलिजेंस में एक उच्च पद पर विराजमान थे। ये सब छोड़ छाड़ करके आप मसूरी आए। तो सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को ये बताइए कि लखनऊ से मसूरी का सफ़र कैसे हुआ, क्या राज था ये?
अ, सबसे पहले हमारे सभी दर्शकों को हमारा एक, हमारी तरफ से एक अभिनंदन, अभिवादन है आपके माध्यम से।
जी।
अ, ये मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि हर व्यक्ति के जीवन में कुछ ना कुछ ऐसा होता है जिसको या तो उसे खोजना है, जो भाग्यशाली हैं थोड़ा जल्दी खोज लेते हैं, जो थोड़ा सा कम भाग्यशाली हैं उनको समय लग जाता है।
जी।
तो जब आप उसे खोज लेते हैं और उसको जीते हैं तब आपके जीवन में पूर्णता आती है। तो उन्नीस सौ पंचानवे के आसपास की बात है जब मैं दिल्ली आईजीआई एयरपोर्ट पर तैनात था और बहुत अच्छा सब कुछ हमारे जीवन में था, अच्छी नौकरी, अच्छा घर वगैरह वगैरह, दिल्ली जैसा महानगर। लेकिन एक हुक थी कि वो किस वजह से थी ये मैं नहीं जानता, पर ये थी कि मुझे हिमालय में बसना है। और ये हमारा और हमारी पत्नी का एक अपना साझा निर्णय था कि हम लोगों को जल्दी से जल्दी हिमालय में बसना चाहिए और हिमालय पर कुछ काम करना चाहिए।
वाह।
अब ये इसके पीछे मैं जो सीधा-सीधा वो देखता हूँ वो आध्यात्म के रूप में ही देख पाता हूँ कि केदार की के प्रति आकर्षण बचपन से था, तो उसे मैं एक कारण मानता हूँ।
हाँ,
और मेरा कुमाऊं साइड में ननिहाल था, तो जब आपका बचपन पहाड़ों में गुजरा हो तो आपकी प्रकृति या व्यक्तित्व का हिस्सा बन जाता है, शायद वो ट्रिगर रहा होगा।
बिल्कुल।
और पंचानवे का साल आते आते ये हुआ कि हम लोगों को एकदम ढूंढना है जगह, इससे पहले कि उम्र हमारे ऊपर अपना असर डालने लगे और हम काम करने की वो ऊर्जा न रख पाएँ, हमें हिमालय में शिफ्ट हो जाना चाहिए। और उस प्रोसेस में बहुत सारी छोटी बड़ी जगहों को ढूंढते ढूंढते किस्मत हमको मसूरी में ले आई और मसूरी में हमने अपना पड़ाव डाला, ये सोच करके कि यहाँ रहते हुए हम हिमालय की संस्कृति पे और इसको जो स्पंदन है, इसका आध्यात्मिक स्पंदन है, इस पे काम करेंगे।
अच्छा, वाह। तो ऐसा कह सकते हैं कि आप ननिहाल से थोड़ा दूर, कि ननिहाल आपका कुमाऊं में नैनीताल के नज़दीक है, तो आप मसूरी आए और वहाँ पर आपने सोहम हिमालयन सेंटर की स्थापना की है।
हाँ। आ, मैं यहाँ पर रोक के कहूँ कि इनिशियली आते ही स्थापना नहीं की।
जी।
सबसे पहले ये था कि मुझे हिमालय को बहुत करीब से देखना और जानना था। उस समय तो सन पंचानवे छियानवे के करीब की जब बात है तो ये उत्तर प्रदेश का पहाड़ी अंचल होता था। तो ये कोशिश करी कि हम पहले हिमालय को करीब से जानें, तो हमने अपनी यात्राएं शुरू करी। यात्राओं में मुझे कोई भी रोमांचक जगह नहीं जाना था, मुझे हर उस जगह पे जाना था जहाँ पर हिमालय धड़कता हो, उस संस्कृति के रूप में, धरोहर के रूप में, आध्यात्म के माध्यम से, वो गांव हो, वो मंदिर हो, वो मेले हों, कुछ भी ऐसा जिसमें हिमालय का मूल दिखता हो। तो उन जगहों की यात्राएं शुरू करी। उन यात्राओं की पहली या दूसरी यात्रा में ये तय हो गया कि इतना कुछ है जो बहुत गौरवशाली है जिसे दुनिया के सामने आना चाहिए।
जी।
अब मेरे पास में अपने कुछ ईश्वर ने हुनर दिए थे क्रिएटिविटी के, पत्नी पेंटर थी, तो हम लोगों ने सबसे पहले इन दो माध्यमों से उन सब चीज़ों को संजोना शुरू किया या उनको बनाना शुरू किया जो हमारे रास्ते से गुजर रहा था। तो सबसे पहले एकदम museum बनाने का विचार नहीं था, हिमालय को सही परिप्रेक्ष्य में प्रस्तुत करने की कला के रूप में ये काम शुरू हुआ।
नहीं था। अच्छा।
और 2004 या 5 आते आते इतना कुछ हमने इकट्ठा कर लिया था। इस बीच में हमारा 9 नवंबर 2000 को प्रदेश का सृजन हो गया, तो हमारा कैनवस सेट हो गया कि हिमालय जो उत्तराखंड में पड़ता है हमें उस पर काम करना है। वहाँ की रेसेस, वहाँ की जनजातियाँ, वहाँ का के जो घाटियाँ हैं, वहाँ के गांव हैं, इनके जो रीति रिवाज हैं, इनकी जो धरोहर है, उस पर काम करना है। तो 2005 आते आते बिल्कुल ये तय हो गया था कि हमें इस पूरी चीज़ को जो अब तक बनाया है इसको एक museum की शक्ल देनी है।
क्या बात,
और इस तरह से ये काम शुरू हुआ जो आज की डेट में आ, मैं कह सकता हूँ फ़ख्र से एक विश्व प्रसिद्ध सेंटर का रूप ले चुका है, जिसका नाम है सोहम हिमालयन सेंटर।
क्या बात है। तो इसका मतलब है कि आपने आ, सेंटर बनाने से पहले हिमालय, उत्तराखंड हिमालय को कैनवास पे उतारा, दोनों जनों ने।
हाँ हाँ, इसमें एक चीज़ कह दूं आपसे कि जैसे मैंने गोमुख की यात्रा चार दफ़े करी है, लेकिन जब मैं पैदल चला हूँ तब जितना मेरे अंदर रचा बसा है उतना मैं गाड़ी से या बाइक से चलते हुए मैं महसूस नहीं कर पाया।
अच्छा,
तो उस वक्त मुझे ये महसूस हो गया था कि पैदल चलकर ही चीज़ों को समझा जा सकता है, क्योंकि उसमें ठहराव होता है।
यहाँ पे मैं बता दूं कि 2003 में मैंने गोमुख से मसूरी 300 किलोमीटर अकेले बिना कैमरे बिना मोबाइल के पैदल यात्रा करी, जिसमें मैं गांव-गांव ठहरा, नदी के किनारे प्रवास किया, पैरापेट पे सोया, क्योंकि मुझे ईमानदारी से उत्तराखंड समझना था। और यहाँ पहली बात का जवाब दे रहा हूँ आपको कि जन्मभूमि जो होती है उस पर आपका जोर नहीं होता, कर्म भूमि जो होती है वो आपके व्यक्तित्व का निर्माण करती है।
बिल्कुल, एग्जैक्टली।
पांडवों को भी हस्तिनापुर से ज़्यादा इन जंगलों ने पहचाना या उन्होंने अपने आप को खोजा होगा, वो राहुल सांकृत्यायन हो, आदि शंकराचार्य हो या हम जैसा आम आदमी हो, जब हम कर्म की भूमि बनाते हैं तब हम सबसे ईमानदार होकर के उसको जी पाते हैं।
पहचाना। बिल्कुल।
तो इस तरीके से मैंने उत्तराखंड को अब तक अध्ययन किया है और जीवन के अंतर भी करता रहूँगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जो चीज़ें भी इसके अंदर नई आएंगी, आध्यात्मिकता, संस्कृति और और उसको धरोहर के रूप में मेरे सामने से गुजरेंगी, वो museum का हिस्सा होंगी।
हाँ, जैसे आपने बताया कि आपने कैनवास पे उतारा है, उस जो पहला पहले पहला आर्ट, जो पहली कलाकृति आपने अपनी कलम से जब आप हिमालय का भ्रमण कर रहे थे, वो कौन सी कलाकृति थी, उसको बनाने के पीछे क्या रीजन था और उसने कैसे आपको अट्रैक्टिव किया कि आपको यही बनाना है?
हम्म। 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 हाँ, वो हाँ, ये सवाल मेरे लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। हालांकि कला का जो फील्ड है वो पत्नी का है, वो पीएचडी है ड्राइंग एंड painting में, तो वो तो बनाए, हर चीज़ को बनाए चली जा रही थी, पर मेरे अंदर एक बात उठती है, मैं उसे इसका रूप देता हूँ।
जी।
तो सबसे पहली कला जो है वो जो मैंने बनाई है, उससे ही मैं पूरे उत्तराखंड को परिभाषित भी करता हूँ।
अच्छा।
जैसे आपके सामने अगर बद्रीनाथ का मंदिर है या केदारनाथ जी का मंदिर है, कोई किसी सदी का है, कोई किसी सदी का है, स्टोरी अलग है, पर उसमें जो कुछ भी है उसमें ह्यूमन इंटरफेरेंस है, उसको किसी इंसान ने बनाया है, उस समय के राजाओं ने, उस समय के ऋषियों ने, किसी ने भी बनाया है। पर एक घटना ऐसी है जो उत्तराखंड को देवभूमि बनाती है और उत्तराखंड की नब्ज है वो, और वो है गंगा का पृथ्वी पे आना और शिव जी का उसको जटाओं में लेना। ये एक ऐसी घटना है गंगा के अवतरण की जिसको मैं उत्तराखंड की आत्मा मानता हूं।
चलो ये तो बात की बात है, हम आपके museum में museum पे बात करेंगे।
इसी को ही, इसी, हाँ, मैं इसको पूरा कर दूं जरा सा।
जी जी।
इस पर बनने वाली जो पहली आर्ट थी उससे सिलसिला शुरू हुआ था।
अच्छा, आर्ट ये थी पहले, क्या है?
यस, इस पूरी ये जो ये जो सब्जेक्ट है इस पे बनने वाला पहला कैनवास जो है, जिसे मैं इस जर्नी की शुरुआत मानता हूं।
जी। तो ये आपके museum में है अभी?
जी हाँ।
क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत तो आपने museum को डेवलप कब किया, कब शुरुआत की थी? जब ये सब कैनवास पे आप उतार रहे थे, कौन सा दिन था ऐसा कि आपने लगा कि अब इसको एक museum का रूप दिया जाए?
2012 आते आते चूँकि मैं सेल्फ फंडेड है हमारा सब कुछ, तो हमारी प्रोसेस स्लो स्लो है, उसमें धीमापन है, क्योंकि हमें अपने संसाधनों से निर्माण करना पड़ता है। तो सामान इकट्ठा करते करते और जब दो तीन कक्ष बन गए तो 2012 में मैंने औपचारिक रूप से इस म्यूज़ियम को पब्लिक के लिए खोल दिया, इसको बना करके।
अच्छा।
हम्म, इस समय तक पिछले 10-12 सालों के अंदर मैं सिर्फ निर्माण कर रहा था, चीज़ों को इकट्ठा कर रहा था और संजो रहा था, चाहे वो गांव-गांव जा कर के पांडुलिपि इकट्ठी करनी हो, बर्तन, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट वगैरह वगैरह, कोई भी पक्ष।
नहीं आ, थोड़ा लिस्ट नाम बता दीजिए क्योंकि दर्शक चाह रहे हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ है या कोई वस्तु है या कोई आर्ट है जो आपके म्यूजियम में है, तो वो आएंगे आपके पास, लेकिन यहाँ भी आपको सुनना चाहते हैं कि क्या संग्रहालय में क्या क्या चीज़ें हैं।
हाँ हाँ। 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 संग्रहालय जो है वो तीन चार हिस्सों में विभाजित है। एक है पेंटिंग सेक्शन, एक है एंटीक्स का सेक्शन जिसमें पुरानी चीज़ों का संकलन है, एक है artifacts का सेक्शन जिसमें कि हर जीवन शैली में उपयोग में आने वाली हर वो चीज़ जिसको मैं ला सकता हूँ जो आपको टच करती है, वो चाहे आपके आभूषण हों, आपके वाद्य यंत्र हों, आपके बर्तन हों या और भी सहायक वस्तुएं, उन सबको हमने उसमें जगह दी है।
जी। जी।
एग्रीकल्चर के इस्तेमाल होने वाले सामान, वो बर्तनों में भी कांसे, तांबे, लकड़ी, रिंगाल, जो भी चीज़ें हैं, बर्तन, हमारी भवन शैलियाँ, हमारी पांडुलिपियाँ, कोई भी चीज़ जिसको मैं, हमारे अपने हर्ब्स एंड स्पाइसेस जो हमारे यहाँ वन संपदा में हैं, यानी मैंने म्यूज़ियम को एक मृत चीज़ों का एक संग्रहालय बनाने की कोशिश नहीं करी।
अच्छा। हाँ, हाँ।
मैं चाहता था ये इतना जीवंत हो कि जिसमें से जब आदमी गुजर के जाए और जिसने कभी भी उत्तराखंड ना देखा हो तो उसके दिमाग में कोई भी सब्जेक्ट आ रहा हो तो वो यहाँ छोटी या बड़ी जगह रूप में यहाँ पर प्रदर्शित हो। यही इसको विशेष भी बनाता है म्यूजियम।
हम्म, तो हाँ, ठीक ठीक है।
तो मैं एक आ, हमेशा ही कोशिश रहती, एक एग्जाम्पल दूं, माना हमारा प्रदेश जिसमें या तो कोई किसान है हर घर से या कोई फौज में गया है, तो हमारे यहाँ एक वॉल ऑफ फेम मिलेगी जिसमें हमारे जितने डेकोरेटेड वार हीरो हैं, विक्टोरिया क्रॉस से लेकर के हमारे जनरल बिपिन रावत जी जो अभी अभी थोड़े दिन समय पहले एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना में जिनकी मृत्यु हुई थी, वह पूरे सारे के सारे एक वॉल ऑफ फेम पे मौजूद हैं।
अच्छा। अच्छा।
हमारे वो बहुत से ऐसे कलाकार जिनको वो शोहरत नहीं मिली, उनको ही हमने एक वॉल ऑफ फेम बनाई है। ऐसे करते करते वो बहुत सी मूर्तियां जो टूट गईं, खंडित हो गईं, अभी उनकी फ़ोटो हमें मिलती है तो हम फ़ोटो के बेसिस पे उनको क्रिएट कराते हैं।
अच्छा।
ये सारे मंदिरों की बहुत फ़ोटो मिलती हैं, पर पारंपरिक भवन शैली के कुछ ही जो नमूने हैं वो तो हर जगह प्रचारित होते हैं, जबकि हमारी सात आठ घाटियों में अनगिनत भवन शैलियाँ थीं।
हम्म।
तो अब तक हमने कोविड दौरान नौ तरीके के भवन शैलियों को प्रदर्शित किया है, जो आपको उसका नाम है धारचूला के पास से लेकर के उत्तरकाशी तक जितनी भी भवन शैलियाँ हैं आपको हमारे यहाँ प्रदर्शित मिलेंगी।
अच्छा। धारचूला। बिल्कुल।
आज इस म्यूज़ियम के आ, का फ़ायदा क्या हो गया है, मेरे पास 18 से 20 बच्चों ने अलग अलग विषयों पर या तो रिसर्च वर्क लिखने में हमारा म्यूज़ियम सहायक हुआ या आ, उनको सिनॉप्सिस लिखने में हुआ है। तो हमें ऐसा लगता है कि वो मेहनत जो है फलीभूत हो रही है, किसी के काम आ रही है। न सिर्फ कौतूहल का विषय है, न पर्यटन का, पर एकेडमिक्स का भी विषय बन रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल। एक चीज़ और आपके म्यूजिक के म्यूजियम के बारे में जानना चाहेंगे कि पहाड़ के जी जितने भी आप संग्रहण कर रहे हैं जितने वस्तुओं का या धरोहरों का, उसमें एक खास आता है कि लकड़ी के जो बर्तन हैं वो बड़े महत्वपूर्ण हैं पहाड़ के, और उसकी एक अलग प्रकार की टेक, टेक्नोलॉजी थी, अलग प्रकार की एक मशीन होती थी, वो जो किसी करंट से नहीं, किसी बहुत बड़े टेक्नोलॉजी से नहीं चलती थी, पानी से चलती थी।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
उसका कुछ है आपके पास जिसको हम खराद कहते थे?
नहीं देखिए क्या है, घराट जो है, नहीं आप पानी से चलने वाली, हाँ बनाती थी।
खराद, हाँ खराद होती थी वो जो लकड़ी के बर्तन बनाते थे। जी जी जी
लेकिन क्या है कि जैसे मैं चमोली के पास एक जगह गया तो वहाँ पर एक बुजुर्ग कारीगर थे, वो बर्तनों को पूरा का पूरा हाथ से बना रहे थे, लकड़ी के बर्तनों को, जो कि परोड़ी वगैरह होती है, उसको वो पूरा का पूरा हाथ से बना रहे थे।
जी, लकड़ी के बर्तन, जी जी
और जो इस जिस खराद मशीन की आप बात कर रहे हैं, ये थोड़ा बाद में आई होगी और उससे भी बर्तन बनते हैं, क्योंकि अब नहीं लेकिन कहीं मिलती है।
जी, हाँ अब नहीं है कहीं।
क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है कि जब हम किसी परंपरा को आधुनिकता के नाम पर छोड़ते हैं तो सबसे पहली जो चोट पहुंचती है वो उन कारीगरों को या उन लोगों को पहुंचती है जो आ, उस परंपरा को आगे लेके चल रहे थे। अब यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगा कि ये क्यों हो रहा है। ये इसलिए हो रहा है कि जब हम किसी एक पक्ष को बहुत तरजीह देती हैं हमारी सरकारें या हमारी नीतियाँ, तब दूसरी वस्तुओं को पनपने का या उसके लिए वो जगह नहीं मिलती। इसका सीधा सीधा एक मेरा दोहा है जो मैं हर जगह बोलता हूँ कि भोजन भवन भेष और भाषा संस्कृत करे इन्हीं में बासा। तो हमने भोजन भवन और भेष को तो दरकिनार कर दिया, भाषा के अंतर्गत जो गायन वादन है उस पर सारा जोर हो गया। नतीजा क्या हुआ, जो भी चीज़ें पारंपरिक रूप से बनती थी, चाहे वाद्य यंत्र हो, चाहे बर्तन हो, चाहे वेशभूषा हो, ये सब चीज़ों को करने वाले लोग धीमे धीमे हताश होकर के अपना वो काम छोड़ करके कुछ और करते दिखाई पड़ने लगे। नतीजा संस्कृति के और दूसरे पक्ष जो थे
हाँ शुक्ला जी, आपके एक और पक्ष से आपको हमारे, हाँ जी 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 शुक्ला जी, एक थोड़ा और हमारे जो दर्शक ना बहुत उत्साहित हैं आपकी बात को सुनने के लिए।
वो थे वो हमारे जो हैं वो उस पर उनका जो है हाँ नुकसान हो गया।
जो म्यू जो museum आपने बनाया है और जो धरोहर आपने इकट्ठी की है आ, मुझे लगता है कि और हमारे दर्शक भी जानना चाहते हैं कि आप लखनऊ अवध जैसे अदब की जो शहर हमारे देश में कहा जाते हैं वहाँ से उठ करके आप हिमालय में ऊंचे पर्वत पे बैठ गए तो कैसे प्यार हो गया कि लकड़ी के बर्तन से आपको प्यार हो गया?
जी। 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 हम्म। देख
पंचपुरा मकान से आपको प्यार हो गया जो भूकंप रोधी भवन है यहाँ के।
जी जी।
आपको धान कूटने वाली यहाँ मशीन तो है नहीं गिंजाली से आपको प्यार हो गया जो धान कूटने का एक यंत्र है।
हम्म। हम्म
तो कैसे हो गया इससे प्यार?
देखिए है क्या कि जब मैंने कहा ना, हर इंसान को अपने अंदर की एक संभावना को खोजना होता है और वो संभावना जिस समय आप पहचान लेते हैं उस समय जो बातें आम तौर पे हो रही होती हैं उसके उलट आप चलना शुरू करते हैं, तभी कोई न किसी न किसी इतिहास का सृजन होता है या किसी न किसी नई बात का सृजन होता है। जो सब कर रहे हैं उनसे अलग चलने वालों ने ही कोई ना कोई एक नई कहानी लिखी है, तो एक छोटी सी कहानी मेरी भी है उसी तरीके से।
बिल्कुल।
तो सबसे बड़ी बात क्या है कि जब आप कोई संकल्प लेते हैं तो संकल्प कभी भी जब आप सोचते हैं इस संकल्प को सौ लोग अप्रूव करेंगे तब करेंगे, तब कभी भी आप एक कदम भी बढ़ा नहीं सकते। आपको जब संकल्प अंदर से है करने का तो आपको भीड़ की तरफ नहीं देखना होता है, आपको उसके लिए चलना होता है। और ऐसा आत्मबल मेरे अंदर क्यों आया, उसके सीधा और सीधा जो मैं सारा का सारा वो देता हूँ, श्रेय या कृपा बोलता हूँ, वो भगवान केदार की है, इसके अलावा कुछ नहीं है।
तो आने से पहले आप केदारनाथ गए थे?
मैंने केदारनाथ को आने से पहले भी मैं जा चुका हूँ, लेकिन एक दो पीढ़ी पहले से जब बचपन से मैं लखनऊ में या अपनी पूजा घर में बैठते बैठते अपने बाबा से केदारनाथ की वो वो कहानी सुनता आया हूँ कि वो मेरे बीइंग का पार्ट बन चुकी है। बाकी मैं बता दूँ कि मैंने 97 से मैं उत्तराखंड की इस देवभूमि में हूँ और 97 से लेकर के और 2006 तक का 2000 का साल छोड़ दिया जाए तो 9 साल का हर सावन मैंने केदारनाथ में गुजारा है।
क्या बात है।
और एक दिन दो दिन नहीं, 8 दिन, 10 दिन, 15 दिन मुझे केदारनाथ रुकना होता था, फिर मैं काली मठ में। ये मेरी आध्यात्मिक साधना का हिस्सा था और उसी से बल जो मिलता था उसी के सहारे मैं जो है अपने बाकी काम कर पाता था, जिसके लिए मैंने उत्तराखंड को कर भूमि के रूप में चुना था।
बिल्कुल, वो तो आध्यात्म तो आपका दिख रहा है, आपके हाथ पे आपका जो तिलक ये सब चीज़ें हैं। सिर्फ ये जो आपने बताया कि आप उत्तराखंड की धरोहर को संरक्षण और संग्रहण के लिए काम कर रहे हैं, इसमें कोई रोज़गार है क्या?
है क्या रोजगार यूं है कि जब हम एक तो पक्ष है प्रदर्शित करने का, फिर एक दूसरा चैलेंज मुझे दिखाई पड़ा कि मेरा प्रदेश एक नवोदित प्रदेश है, इसमें हर चीज़ हम दूसरी जगह से आयात सा कर रहे हैं।
आ, हमने कहीं का शीर्षवस्त्र पहन लिया, कहीं के कहीं के बर्तन ले लिए, कहीं का हमने कोई और सामान ले लिया जहाँ से सुविधाजनक रूप से मिला और उसको ले लिया है। तो मैं जब कभी भी कश्मीर से लेकर नॉर्थ ईस्ट तक मैं घूमता हूँ हिमालय पर, तो मैं जब किसी भी प्रदेश में एंटर करता हूँ तो मुझे हर चीज़ अपने आप अपना परिचय देती दिखाई पड़ती है। तो इस बात ने जोर मारा। हम और मेरी पत्नी दोनों लोग क्रिएटिव लोग हैं, तो हम लोगों ने सोचा कि इस पर काम किया जाए कि हमको देख करके परिचय न देना पड़े, हमें जो देखे वो उत्तराखंडी कहे। इस के लिए सबसे पहली चीज़ जो मैंने सृजन करी वो एक शीश वस्त्र का सृजन किया जिसका नाम है ब्रह्मकमल पहाड़ी टोपी। उसके बारे में बहुत बताने की ज़रूरत नहीं है, हम सब उत्तराखंडी उसको जानते हैं। आज की डेट में हमारे शीर्षस्थ नेतृत्व से लेकर के किसी भी सेलिब्रिटी तक, हमारे कोई भी मुख्यमंत्री हो, प्रधानमंत्री, सबने उसको धारण किया हुआ है। सारे जनमानस में हमारी ब्रह्मकमल बनाई हुई ब्रह्मकमल पहाड़ी टोपी इस समय लोकप्रिय हो चुकी है। उसके बाद में मुझे लगा कि सम्मान देने की एक वस्तु होती है अंगवस्त्र या गमछा या स्टोल, कुछ भी कहिए। हमने उसके अगले साल अपना उत्तरीय जो गमछा है उसको लॉन्च किया, आज उसकी मांग हो रही है। अब आज की डेट में अगर कोई वो शीश वस्त्र लगाकर ब्रह्मकमल पहाड़ी टोपी लगा करके दिखता है, वो गमछा पहने दिखता है, तो उससे परिचय कोई नहीं पूछता कि आप उत्तराखंडी हैं या कौन हैं, वो स्वयं परिचय देती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अभी हमने पिछले कोविड के दौरान जब काम करने को कुछ नहीं था, तब हमने मैक्सिमम क्रिएटिव वर्क किया। 11 या 12 तरीके की गोटा लेसेस होती हैं, बनाई गई हैं, जो हमारे परिधानों पे लगती हैं, जो महिलाओं के घाघरे पर, डाटू पर या हम इवन जेंट्स कपड़ों पर लगती हैं। अभी तक वो सारी की सारी चीज़ें जो बनती थी वो चेन्नई से आ रही हैं, अजमेर से आ रही हैं, उसमें उत्तराखंड की खुशबू नहीं होती थी। अभी जो हम लोगों ने लेसेस बनाई हैं उनके अंदर घुघती, फ्यूली, ब्रह्मकमल, बुरांस, इन सब की थीम के ऊपर वो सारे गोटे तैयार किए गए हैं। अब इन गोटों की लेसेस के साथ जब परिधान दिखेगा तो क्या दिखेगा?
बहुत सुंदर।
हमारा उत्तराखंड दिखेगा। तो हमारी कोशिश ये है कि सिर्फ प्रदर्शित नहीं करना है, हमें विकसित करना है अपने आप को। तो उस क्रिएटिविटी पे हम लोग काम कर रहे हैं। अभी उस इस लाइन पे आगे और भी बहुत सा काम होना बाकी है कि हमें बता करके उत्तराखंडी न दिखना पड़े, हमको देख करके उत्तराखंडी कहा जाए।
देख करके उत्तराखंडी कहा जाए। और सच बात है कि जब आप पहाड़ की धरोहर को संरक्षण का काम कर रहे हैं तो रोज़गार की बात आती है और आपने रोज़गार क्रिएट किया है। ऐसा कोई अनुमान है कि अब तो हर दुकान में ब्रह्म कमल टोपी दिखाई देती है, अब तक कितनी हज़ार टोपी बनी होगी?
हाँ, मैं मुझे किसी मुझ, हाँ हाँ मुझे किसी एक सर्वे करने वाले ने बताया था कि 1800 लोग इसको 1800 लोग इसको बना रहे हैं और जो 800 लोग इसे इस बना रहे हैं, बेच रहे हैं।
क्योंकि पता चल जाता है अप्रोक्स रूप से कितने लोगों को रोज़गार मिला होगा। जी। एक हज़ार आठ सौ लोग बना रहे हैं और बेच रहे हैं। वाह, बहुत सुंदर।
दुकानों दुकानों से के बारे में मुझे आइडिया नहीं, क्योंकि हर दुकान पर बिक रही है।
जी।
और बहुत से लोग संस्कृति के नाम पर हमारे प्रदेश के बाहर से भी बना करके अपने प्रदेश में ला के सप्लाई कर रहे हैं। लेकिन इतने सारे लोगों को रोजगार मिल रहा है, ये इसकी इस सृजन की उपलब्धि है जो मैंने अभी आपसे जिसका जिक्र किया।
हाँ, तो कितने लोगों को जब 1800 लोग इसको बना रहे हैं तो वो बेच भी रहे होंगे, बेच भी रहे होंगे
मैंने कहा ना 1800 लोगों का मतलब है 1800 परिवार।
परिवार।
तो अगर इतने लोगों को भी एक क्रिएटिविटी आज की डेट में रोजगार दे पा रही तो मैं इसको अपनी उपलब्धि मानता हूँ। और मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहूँगा, ये जो मेरी स्टोरी है वो मैदान के एक सुविधाजनक जगह से अगर पहाड़ में आकर के इतनी बड़ी एक स्टोरी रच सकती है तो ये संभावना हमारे सारे युवा के अंदर आ सकती है। इसलिए ये माइग्रेशन और रिवर्स माइग्रेशन जैसी कोई चीज़ नहीं होती, ये सिर्फ सोच की बात होती है।
बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन एक बात आपके बारे में बताई जाती है कि जिसको आप कहीं नहीं बताते हैं, लेकिन आज आप हमारे दर्शकों को बताएंगे कि ये सारे संरक्षण का काम, संग्रहण का काम आप कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ आप कुछ बच्चों को पढ़ाते भी हैं चुपचाप, दोनों पति पत्नी।
जी। जी। हाँ, वो
इसके पीछे क्या है? उनको आप ये शिक्षा भी देते हैं क्या?
हाँ, देखिए हुआ क्या था कि आ, मेरा मानना है कि जो कुछ आपके पास है, किसी के पास में बुद्धि का बल होता है, किसी के पास में धन का है या संसाधन का होता है, तो हमें सिर्फ लेना ही लेना नहीं है प्रकृति और समाज से, हमको वापस करने की भी अपने अंदर वृत्ति होनी चाहिए। और वो वृत्ति थी तो मेरी पत्नी का संकल्प ये था कि मैंने पीएचडी करके एक रुपए की नौकरी ना करके मैं आसपास की उन बच्चियों को एजुकेशनली एम्पावर करूंगी जो लोग, जो बच्चों को एजुकेशन या तो सब स्टैंडर्ड मिल रही है या मिड डे मील की वजह से उन्हें स्कूल भेजा गया है, या वो बच्चियां अनाथ हैं, या भाई तो जा रहा है अंग्रेजी स्कूल में लेकिन बच्ची जो जा रही है वो मिड डे मील वाले स्कूल में जा रही है, लौट करके वो भाइयों को पाल रही है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उस तरह की बच्चियों पर 1999 में तीन बच्चों से हम लोगों ने उस पर शुरू किया था।
अच्छा।
हमने कोई एनजीओ ट्रस्ट नहीं बनाया, हमारा अपना सेविंग और साथ साथ जो हमारे घर के लोग थे उन्होंने जब भी कभी कुछ मदद करी उस पैसे से 20 मार्च कोविड आने तक 21 साल हम लोगों ने 570 बच्चियों को एजुकेशनली एम्पावर किया है, जिसमें उनके कमज़ोर सब्जेक्ट, उनका हाइजीन का पार्ट और उनका वैल्यू एजुकेशन, इन तीन चीज़ों पे काम करने का हम लोगों ने काम किया, जिससे कि एक वो कंप्लीट पर्सनालिटी की तरह बड़ी हों और अपने लिए एजुकेशन डिमांड कर सकें, अपना भविष्य तय कर सकें।
हम्म।
तो ये एक लंबा लंबी तपस्या हमने अपने समाज के लिए ये अपना दायित्व मान कर करी और इसमें हम सफल रहे।
तो ये तो ये ये सुनना ज़रूरी था कि बालिका शिक्षा के लिए भी आप अद्भुत काम कर रहे हैं, दोनों दंपति, शुक्ला दंपति।
हाँ, ये किया गया और हम कर पाए।
फिर हम वापस वहीं लौटते हैं। दर्शकों के अंदर बहुत जिज्ञासा बन रही है कि Himalayan museum, Soham Himalayan museum centre की क्या खास बात है जिसमें लोग आते हैं और बहुत अट्रैक्टिव हो जाते हैं कि नहीं हम तो सोहम museum Himalayan museum centre जाना है।
हाँ, देखिए है क्या कि म्यूज़ियम तो बहुत सारे हैं, पुराने भी हैं, किसी की के, किसी के पास बहुत अच्छा कलेक्शन भी है, लेकिन सारे म्यूज़ियम जितने हैं वो सब या तो किसी ट्राइब के हैं या किसी क्षेत्र के म्यूज़ियम हैं।
अच्छा।
हाँ, सोहम हिमालयन सेंटर अकेला म्यूज़ियम है जो उत्तराखंड को, जो उत्तरकाशी से चंपावत तक किसी भी एरिया को टच करता है, किसी भी सब्जेक्ट को टच करता है।
जी।
तो अगर पैन उत्तराखंड कोई कंप्लीट म्यूज़ियम है तो वो है सोहम हिमालयन सेंटर। ये इसे विशेष बनाता है।
वाह।
इस म्यूज़ियम की जो अपनी ये बात है कि हाँ इसमें कोई एंटर करे तो उसको जितने भी संभावित विषय हैं उन सब की झलक मिलती चली जाए। जब वो यहाँ से निकले तो उसका, उसको उत्तराखंड का एक फेयर आइडिया हो जाना चाहिए कि उत्तराखंड कैसा है। दूसरी चीज़ जो बहुत बड़ी है जिसको लेकर के मेरे अंदर कुछ बात रहती है, हो सकता है कुछ लोग उससे डिफर भी करें, हम आदतन उत्तराखंड के अंदर हमने बहुत सारा साहित्य और बहुत सारा गायन जो है हमारा घूमता है अपनी पीड़ाओं और संघर्ष के आसपास, जो कि वाजिब भी है। लेकिन सारी दुनिया में एक बात देखी जाती है कि दुनिया में हमेशा शक्ति और ग्लोरी की पूजा होती है। तो अगर हम अपने उत्तराखंड का वो पक्ष उतनी ही मजबूती से सामने नहीं रखेंगे तो लोग कैसे आकर्षित होंगे?
कैसे आकर्षित होंगे। और एक बात और है कि जो बहुत ज़्यादा जब लोग हमको देख रहे होंगे ना तो लोग कहेंगे ये सोहम हिमालयन तो ठीक है, ये सोहम का क्या तात्पर्य है, मतलब क्या वजह क्या है?
जी। हाँ। हाँ। देख हाँ, देखिए क्या है, सोहम एक वेद का महामंत्र है। चूँकि मैंने कहा मैं आध्यात्मिक जो बल था वो मुझे यहाँ लाया और जिसने मुझे स्थापित किया, तो सोहम के माने I am that, यानी मैं वो हूँ।
अच्छा।
ये चार पांच जो महामंत्र हैं उसके अंदर, वेद के अंदर, ये वो है। लेकिन चूंकि इंग्लिश में स्पेलिंग है S O H A M, तो इसका भी फुल फॉर्म है school of Himalayan arts and museum. यानी हमारा पूरा का पूरा जो जो सिलेबस है जिस पर मुझे काम करते रहना है वो इसके अंदर डिफाइंड है, school of Himalayan art and museum.
अच्छा।
ये क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि मैं जब भी ट्रैवल कर रहा हूँ तो ऐपण आर्ट को छोड़ दिया जाए तो किसी भी तरीके की जो हमारी लोक कला है वो किसी तरह से ब्रांडेड नहीं थी और प्रदेशों की तरीके से। तो हमारी कोशिश ये भी है कि जो कुछ भी मुझे कहीं नज़र आ रहा है उसे लाया जाए, उसकी ब्रांडिंग करी जाए, क्योंकि सारी दुनिया में आपको अपनी बात पहुंचानी है तो आजकल के ही तौर तरीकों से पहुंचानी होगी।
बिल्कुल, आपने लोक कला की बात की है और उत्तराखंड में पांच जनजातियां हैं और पांचों जनजातियों की भवन की शैली अपने आप में विशेष है, तो इनका भी कुछ है आपके संग्रहालय में?
हाँ। जी। जी। देखिए है क्या कि जैसे मैंने कहा कि सात या आठ, हाँ आठ इस समय हमारे मॉडल पूरे हो चुके हैं, जिसमें रंग से शुरू करके और पंचपुरा तक जितनी भी भवन शैलियां हैं, जिस जिस जनजाति की घाटियों की हैं, वो सब हमारे पास में संग्रहित हैं। बर्तनों में भी अगर फ़र्क होता है, अगर आप परोड़ी कुमाऊं साइड की देख लें, गढ़वाल साइड की देख लें, तो आप परोड़ी देख के बता दें कि ये कुमाऊं की है, गढ़वाल की है।
अच्छा।
अगर आप गा, गा, जो गागर होता है इसका भी डिज़ाइन देख लें तो आप देख कर बता दें कि ये गढ़वाल की है, ये कुमाऊं की है, डिज़ाइन अलग है।
हाँ, गागर का डिजाइन वाला लगा है।
अब आते हैं, उससे भी बड़ी बात आती है वेशभूषा।
हाँ।
अगर आपको वही लंबी सी वुलन ड्रेस हरे रंग में है तो आप कहेंगे जाट का कम्युनिटी से लोग हैं। अगर वही नेवी ब्लू डार्क में है आप रोंगपास की बताएंगे। तो इवन कलर और डिज़ाइन उस उसी ड्रेस का बता देगा कि ये कौन सी जनजाति की वेशभूषा है, आभूष दूसरे समाज की है या दूसरे रेस की है या दूसरी घाटी से है।
या दूसरे समाज की।
अगर नथ की जगह उसने नाक पर एक पिन होती है बड़ी चौड़ी सी, वो पहनी हुई है तो ये बुक्सा ट्राइब है।
बुक्सा ट्राइब से है।
ट्राइब। तो इतना जब आप घूमते जाते हैं, देखते जाते हैं, तो आप हमेशा ही चकित और विस्मित होते हैं कि अभी तो मैंने इतना इकट्ठा किया था, एक नई चीज़ सामने आ गई। तो हमेशा ही आप जितना गहरे जाते जाएंगे उतना ही आपको चीज़ें दिखाई पड़ेंगी।
तो समीर जी, आप अ, को लोग आपको लोग सुन रहे हैं, अ, तो ये अगर आपको कोई गिफ्ट करना चाहे कि उनके घर में कोई ऐसा कोई धरोहर है या कोई बहुत परम परंपरागत कोई चीज़ है, तो आप उसको ले लेते हैं कैसे?
आ, आ, मेरे पास में ना, हाँ 90 परसेंट चीज़ें मेरी अपनी परचेज़ की हुई हैं, लेकिन 10 परसेंट चीज़ें ऐसी हैं जो किसी ने भाव के वश उसको अच्छा लगा वहाँ विज़िट करके तो उसने हमको जो है वो उपहार स्वरूप दी हैं जो वहाँ सजी हुई हैं, और जिसकी चीज़ भी मेरे पास में गिफ्ट में आती है उसके नाम से ही मैं उस चीज़ को वहाँ पर रखता हूँ।
अगर कोई गिफ्ट आपको करना चाहे। जी। अच्छा।
यहाँ पर मैं बहुत जल्दी से बता दूँ, चमोली के पास नारायण बगड़ से एक चौरानवे साल की दादी किसी की थी, उन्होंने अपने फादर का सन 1930 का हाथ से चलने वाला ग्रामोफोन अपने नाती से म्यूजियम के लिए भिजवाया। अब आप ये देखिए, हाँ हाँ, आप ये देखिए कि लोग सिर्फ डिग्री से ही परिष्कृत नहीं होते हैं, समझदार होने के लिए कुछ और बात होती है।
तो समय की नज़ाकत को इसको आप पूरा कर दीजिए। जी जी। बिल्कुल।
तो उनकी उस दाद उनकी दादी का भेजा हुआ वो मेरे पास में बतौर उपहार रखा हुआ है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं और आपसे फिर से हम मिलने की कोशिश करेंगे क्योंकि आपके पास बहुत कुछ है और समय की नज़ाकत को देखते हुए चलते चलते अगर आप कोई कुछ खास बोलना चाहते हैं, एक लाइन में आप बोल सकते हैं।
बहुत सारी चीज़ें हैं। हाँ। <laughs> हाँ, मैं सिर्फ अब सिर्फ किसी से नहीं कहूँगा, मैं बुज़ुर्गों से नहीं कहता, मैं युवाओं से ये कहूँगा कि सिर्फ एक बात का ख्याल रखें, आप इतनी बड़ी संपदा पर बैठे हुए हैं जिस संपदा को लालच की दृष्टि से सारी दुनिया देखती है, उस वो क्यों लालच कर रहा है इसे आप पहचानिए और, और वापस अपने प्रदेश में आकर के और अपनी उन्हीं संपदा पर व्यापार, उद्यम और अप, करके अपना भविष्य बनाइए। बस ये शुभकामनाएं।
बिल्कुल अपना भविष्य बनाए। आज हमारे स्टूडियो में थे समीर शुक्ला जी, जिन्होंने पहाड़ की धरोहर को संरक्षण और संग्रहण का काम किया है। ऐसी ही दूसरी कहानी को लेकर के आपसे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। नमस्कार।